नमस्कार दोस्तों, Vaishnavi Organic DAIRY FARM में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बाईपास प्रोटीन के बारे में बताने जा रहा हूँ। बाईपास प्रोटीन का जो अर्थ है वह है कि जैसे गाय का पेट है जिसे रूमेन कहते हैं, उसमें जो डाइजेस्ट हो जाता है, जैसे ऑयल केक खिलाते हैं, सरसों, राई, ग्राउंड नट, मूंगफली खल, तीसी का खल, बिनौले का खल, ये सब जब खिलाते हैं तब उसके पेट में जाकर डाइजेस्ट हो जाता है, मतलब पूरा अमोनिया गैस बन जाता है, जिसके कारण न्यूट्रिशन कम हो जाता है और 20 से 30% ही उपयोग हो जाता है। यूटिलाइजेशन कम होने के कारण ही इसका उपयोग दर घट जाता है, 80% बर्बाद हो जाता है और गाय भैंस यूटिलाइजेशन या यूज नहीं कर पाता है। बाईपास प्रोटीन कैसे बनाते हैं विधि, formal dehydration treatment. 500 ml फॉर्मलिन या formal dehydration 40% वा, वाला 50 किलो सरसों का खल या बिनौले का खल लेकर मिला दें। बारीक खली ग्राइंड करके मिला दें, जिसके मिलाने के बाद बोरी में बंद रखना हो, प्लास्टिक से ढक दें। खल ज़मीन पर रखें और फॉर्मल डिहाइड मिलाएं, दाना में मिश्रित कर लें। फॉर्मलिन या formal dehydration treatment कैसे करते हैं? खल को ज़मीन पर रखें, उसमें फॉर्मल डिहाइड मिलाएं। 50 किलो में 500 एम एल फॉर्मल या फॉर्मलिन डिहाइड मिला देना चाहिए। मिलाने के बाद 7 दिन बोरी में बंद रखना चाहिए। 7 दिन बंद रखने के बाद प्रोटीन में amino acid होता है जो प्रोटीन हो जाएगा, जो उसको बिहाइंड कर देंगे, जो रूमेन में जाकर डाइजेस्ट नहीं होगा वो आंत में जाकर डाइजेस्ट हो जाएगा। गाय का दूध बढ़ाएगा और बाछा बाछी को विकास में सहायक सिद्ध होगा और गायों या बछड़ों की ग्रोथ दर में वृद्धि होगा।
500 ग्राम निकालना है फॉर्मल्डिहाइड और गायों को डेली देना है और फिर बोरी को बंद कर देना है ताकि उसमें हवा न लगे, जिससे कि हवा लगने से वो फॉर्मल्डिहाइड जो मिश्रण है वो ख़राब होने की संभावना बना रहता है। पशुपालकों को कितना उसे देना चाहिए, जैसे कि तीन से टू थ्री पॉइंट फाइव किलो दूध पर एक किलो दाना मिश्रण में इसको सम्मिलित करना चाहिए। अगर वो छः किलो दूध देता है तो दो किलो इसे दाना मिश्रण में देना चाहिए। साथ ही खनिज मिश्रण का भी उपयोग करना चाहिए। फॉर्मल्डिहाइड जो किसान भाई हम जानते हैं कि लगभग सत्तर परसेंट तक खर्च दुधारू पशुओं के आहार पर होता है। इससे में यदि इनको हम बाईपास प्रोटीन आहार के रूप में दिया जाए तो इन पर होने वाले आहार के खर्च को कम कर सकते हैं। तो बाईपास प्रोटीन जो है आपको आ, जो बनाने का जो तरीका था वो हमने बता दिया है। इसको formal dehide करना रहता है खली को ग्राइंड करके और फिर गाय को आधा के जी सुबह और आधा के जी शाम देना रहता है। Thank you, धन्यवाद। Vaishnavi organic dairy farm.